दोस्तों नमस्कार, Jaitaran News में आपका स्वागत है। आप देख रहे हो Jaitaran का सबसे बड़ा Jaitaran News यूट्यूब चैनल। औपचारिक रूप से बताना चाहूँगा, मेरा नाम आईबी खान है। आज कुछ दृश्य भी आपको अलग नज़र आ रहा है। दरअसल मैं जिस स्थान पर खड़ा हूँ वो pali ज़िले की अंतिम सीमा है, Ajmer ज़िले की अंतिम सीमा है और राजसमंद ज़िले भी इस सीमा से सटा हुआ है। दरअसल आज हम मगरा क्षेत्र में है और इस त्रिवेणी स्थान पर खड़े हैं। बहुत दूर है Jaitaran से। आज मेरे साथ है भाई साहब श्री सुरेंद्र सिंह जी, जो मूलतः बर ग्राम के निवासी है। मात्र 21 साल की आपकी उम्र है, लेकिन जज्बा आपका बहुत बड़ा है। मैं इनकी सेवाओं को सलाम करता हूँ, इनके फौलादी हौसले को सलाम करता हूँ। दरअसल ये जो काम करते हैं हर एक वो नहीं कर पाता है। अलग-अलग लोगों के जुनून हैं, किसी को वीडियो बनाने का शौक़ है, किसी को खाना बनाने का शौक़ है, किसी को खेलने का शौक़ है और मेरे जैसे को नींद लेने का भी शौक़ है। आपको सर्प पकड़ने का शौक़ है, यानी सांप उनको पकड़ने का शौक़ है। सुरेंद्र सिंह जी का स्वागत है।
धन्यवाद सर। सबसे पहले तो आप आपका मगरे की सरजमी में आपका हार्दिक स्वागत है कि आप इतनी दूर पधारे हैं और आशा करता हूं कि ये मगरे की जो वादियां हैं आपको बहुत पसंद आई होगी। ठंडी ठंडी है, चारों ओर हरियाली है, कई तरह के पक्षियों की यहाँ आवाज़ आ रही है, तो ये आप बहुत ही अनुकूल लगा होगा आपको।
बहुत सुकून मिला मुझे, चूँकि शहरी आबो हवा में रहता हूँ। पहली बार ऐसा क्षेत्र देखा है, आसमान में घनघोर घटाएं छाई हुई है। शायद इंद्रदेव आजकल में मेहरबान हो सकते हैं और जब मेहरबान होते हैं, जो ये पिछली जो पहाड़ी दिख रही है आपको, ये पूरी तरह से हरी हो जाती है, यानी हरितिमा से आच्छादित हो जाती है। चूँकि आप पर्यावरण प्रेमी हैं और आपके बारे में लंबे समय से सुन रहा हूँ और सोशल मीडिया पर भी देख रहा हूँ कि आप सांप पकड़ने में मास्टर ट्रेनर हो। कहाँ से सीखा है आपने ये सांप पकड़ना?
ये एक किताबों से मैंने सीखा है मूलतः, लेकिन अलग-अलग इनके बारे में जो जानकारी ली है, हमारे जो एक्सपर्ट्स होते हैं अलग-अलग स्टेट्स में, उनके मैं लगातार इनके संपर्क में रहता हूँ। बाई ऐप इनकी स्टडी होती है, जिनके माध्यम से इन सांपों की पूरी डिटेल्स हम पढ़ते हैं, इनके बारे में जानते हैं, उनके इतिहास को लेकर, इनके जो प्रजनन का समय, इनके कितने समय तक ये जीवित रहते हैं, कितने अंडे देते हैं, कित, किस कितनी प्रजातियां हैं, कहाँ पर पाई जाती हैं, कलर वगैरह सारे इनके हम जो है एक ऐप के माध्यम से हम पढ़ते हैं।
मैं जानना चाहूँगा, सामान्यतः मेरे जैसे व्यक्ति है या कोई महिला है, चूहे से भी डर लगता है, छिपकले से भी डर लगता है, कॉकरोच से भी डर लगता है, आपको डर नहीं लगता ऐसे खतरनाक विषैले सांप है जिनको आप रेस्क्यू करते हो?
ऐसी बात है सर, जब मन में जुनून सवार हो जाता है कि मुझे इस जीव की हत्या को रोकना है, इसे बचाने रखना है प्रकृति में ताकि आने वाली पीढ़ियाँ देख सके, तो डर मुझे भी लगता था जब मेरे घर पर एक कोबरा सांप आ गया था आज से कुछ वर्षों पहले, तो मैंने अन्य पड़ोसियों की सहायता ली थी कि मेरे घर में सांप आ गया, आ गया उसको निकालो। लेकिन आज समय पूरा विपरीत है।
आज तो हालात ये है कि मैंने आपके बारे में सुना, लोकेशन पता किया, बहुत सुदूर जगह पर आप आए, ऐसी जगह शायद ही कोई संभाल सकता है, उस जगह पर आप खड़े हो। बहुत डिमांड है इसे पूरे मगरे क्षेत्र में। बात बताना चाहूँगा, लगभग पचास किलोमीटर का ये जो बर क्षेत्र का दायरा है, शायद वहाँ तक आप रेस्क्यू करने जाते हो।
बिल्कुल सर, पचास बर से चालीस पचास किलोमीटर का मेरा दायरा है जहाँ से मेरा कॉल आता है। चौबीस घंटे मेरी सेवाएं रहती है। रात के अगर दो बजे भी कॉल आता है तो मैं तत्पर और मुस्तैद रहता हूँ वहाँ जाने के लिए।
कई बार ऐसी स्थिति भी होती होगी, बहुत सांप है जो जहरीले होते हैं, कई बार आमना सामना नहीं हुआ, चूँकि गुस्सा बहुत गुस्सेले भी सांप भी तो होते होंगे।
कोबरा सांप, मैं ये कहूँगा कि एक ऐसा योद्धा है कि अगर आपने कोबरा सांप को छेड़ दिया तो छाती फैलाकर आपका सामना करेगा, डर के भागने वाले सांप में से नहीं है। तो निवेदन यह है कि आप जब लोग उनसे छेड़छाड़ कर लेते हैं तब उसे गुस्सा आ जाता है और फिर वो मुझे बुलाते हैं कि हमसे हैंडल नहीं हो रहा है, तो आप छेड़े नहीं, क्योंकि उसका गुस्सा फिर मेरे से होता है, वो मेरे से सामना करता है। तो जब मैं पर्टिकुलरली सीधा जाके उसको पकड़ता हूँ तो उसको गुस्सा होना ही नहीं देता हूँ। ऐसे बहुत कम चांसेस होते हैं, जब लोग छेड़ देते हैं तो वो गुस्सा हो जाता है, क्योंकि हमारे जो पकड़ने का तरीका है उसके व्यवहार को देखकर हम पकड़ते हैं। और रही बात गुस्से की, तो हम इस तरीके से पकड़ते ही नहीं है कि वो गुस्सा हो, ये बात है।
सुरेंद्र सिंह जी, मैं जानना चाहूँगा, अलग अलग प्रजाति के ये सर्प होते हैं, कहीं विषैले भी होते हैं, लेकिन खौफ तो लोगों में होता है, कौन से ऐसे हैं जो डंस नहीं मारते, कौन से सांप ऐसे हैं जो डंस मारते, यानी मेरे को डंस मार दिया तो मैं पानी नहीं मांगूंगा, ऐसे भी कोई होता है?
हम्म। देखिए सर, सांप के नाम से भी भय है और सांप भले जहरीला नहीं हो, लोग डर के मारे मर जाते हैं कि मुझे सांप ने काट लिया। हमारे जो मगरा बेल्ट है और मैदानी कुछ इलाके हैं जैसे Jaitaran, निमाज, कुशालपुरा, रेलंबा, वहाँ उन सबको मिलाकर और अजगर सहित कुल टोटल 16 या 17 प्रजाति के सांप हैं। उनमें से मात्र चार सांप ही विषैले हैं, कोबरा, करेत, सो स्कल्ड और एक और सांप है कैट snake जो सेमी वेनेमस होता है। बाकी हमारे यहाँ पर कोई ज़्यादा सांप नहीं है। सांप और केचुआ किसानों के तो परम मित्र हैं, इनका जीवित रहना बहुत ज़रूरी है, ये बात है।
सुरेंद्र सिंह जी, मैं जानना चाहूँगा, अब तक आपने अपनी जो 21 साल की, महज 21 साल की उम्र है, लेकिन जज्बा आपका बहुत लंबा, कितने सांप पकड़ लिए आपने?
भीतर डेढ़ सालों में मैंने दो सौ पैंसठ, तीन सौ पैंसठ सांपों का सुरक्षित रेस्क्यू कर लिया है और अब तक कोई हादसा तो नहीं हुआ है, उम्मीद करेंगे आगे भी ऐसा कुछ नहीं होगा। और मैं तो ये कहूँगा कि मुझे जहाँ तक आ, मेरा नॉलेज और जहाँ मुझे जानकारी होती है उन जानकारी बदौलत से ही मैं सुरक्षित रेस्क्यू कर पाता हूँ। जहाँ तक मान लीजिए एक ऐसा सांप है जिसके बारे में मुझे जानकारी मूलभूत आवश्यक जानकारी है ही नहीं तो मैं उसका रेस्क्यू करता ही नहीं हूँ। एक्सपर्ट से पूछता हूँ और उसके बारे में जानने की डिटेल कोशिश करता हूँ क्या इसका व्यवहार है, कोई वेनम है या नहीं है, और उसके बाद मैं उसका रेस्क्यू करता हूँ। बिना जानकारी में किसी भी सांप में हाथ नहीं डालता।
आग्रह रहेगा उन लोगों से जो सांप पकड़ने की जो रुचि रखते हैं या अनजाने में जो सांप पकड़ते हैं, बहुत सावधानी बरतनी पड़ती है। जैसा आप बता रहे हैं, ये वास्तविकता है कि बहुत सावधानी बरतनी होती है। मैं जानना चाहूँगा किस समय में ये जो सांप है वो ज़्यादा घरों में आते हैं या जंगलों को छोड़कर घरों में आते हैं, वो कौन सा समय है? ऐसा पर्टिकुलर इनकी कोई सर्दी है या गर्मी है या वर्ष वर्षा काल है, ऐसा कौन सा काल है जिस समय सांप ज़्यादा आते हैं?
ऐसी बात है कि बिल्कुल सही साहब, एक सही सवाल खान साहब ने पूछा है कि ऐसा कौन सा टाइम पीरियड है इनका, तो ये टाइम पीरियड अब शुरू हो गया है। अप्रैल से लगाकर दीपावली तक अब सांप बहुत ज़्यादा संख्या निकलेंगे। और वर्षा ऋतु में तो सारे जो सांपों के जो बिल होते हैं, जो जगह होती है खेत वगैरह, वो उनके पानी से भराव के कारण सारे सांप घरों के अंदर शरण लेंगे। तो इस सीज़न में snake बाइट के केसेस बहुत ज़्यादा संख्या में आएंगे। और जो जैसा कि आपने कहा है अभी खान साहब ने कि कोई ऐसा देखकर प्रयास नहीं करे सांप पकड़ने के लिए, मतलब कोई सीखे नहीं, तो मेरा निवेदन है कि जो भारत में अधिकतर मोती है दो कारण हैं। पहला कारण तो ये है कि snake बाइट के बाद वो हॉस्पिटल जाने में देरी कर देते हैं और ये झाड़ फूक तंत्र मंत्र के कारण रह जाते हैं।
मैं इस सवाल पर भी आऊँगा, चूँकि मारवाड़ की जो संस्कृति है, हालांकि सभी देवता है वो पूजनीय है, आराध्य है, अपने अपने इष्ट देव है, लेकिन कई बार हम देखते हैं जिसको सब काट जाता है तो अस्पताल जाने की बजाय पहले मंदिरों पे जाते हैं, क्या ये कहाँ तक उचित है?
हाँ सर, मंदिरों पर नहीं जाते, वो किसी तंत्र मंत्र या झाड़ फूक वाले के पास जाते हैं, जो कि एक ठग हम कह सकते हैं आज के दौर के। तो जो भारत में अधिकतर मौतें होती हैं वो उन्हीं के कारण होती हैं। तो पहला तो ये है कि आप लापरवाही से जो सांप पकड़ा है उस वजह से आपकी डेथ होगी, और दूसरा कारण है बाई चांस आप घर के अंदर हो और आपको snake बाइट हुआ तो आप तंत्र मंत्र झाड़ फूक या बंगाली डॉक्टर या किसी मेडिकल स्टोर पर आप नहीं जाएं, आपको जाना है गवर्नमेंट हॉस्पिटल। जितना हो सके आपको जिला अस्पताल जाना है, वहीं पर आपका उपचार हो सकता है। और दुनिया का कोई भी आपको जो तंत्र मंत्र झाड़ फूक ये भूपे वगैरह आपको नहीं बचा सकते हैं और अपनी जान से हाथ धो बैठेंगे, क्योंकि हमारे मगरा क्षेत्र में हर साल ऐसे बहुत सारे केसेस होते हैं जिनका मूल कारण snake बाइट तो है ही, लेकिन snake बाइट के कारण तंत्र मंत्र और झाड़ फूक है।
अधिकतर मामलों में हम देखते हैं, हालांकि आप तो एक जीव प्रेमी हो, पर्यावरण प्रेमी हो, लेकिन कई बार लोग उन्हें जो घर में सांप आते हैं उस पर हमला करते हैं, उसे मारने का प्रयास करते हैं, क्या ये उचित है?
ये बिल्कुल अनुचित है। इसका सीधा प्रभाव हमारे मानवीय जीवन पर पड़ेगा, प्रकृति पर पड़ेगा। क्यों? क्योंकि सांप प्रकृति में संतुलन बनाए रखने के लिए बहुत ही आवश्यक है। रही बात, ऐसी बहुत सारी गंभीर बीमारियां हैं जहां पर इनके वेनम का प्रयोग होता है, तो इनका बचा रहना बहुत ज़रूरी है। चूहों की तादाद अगर बढ़ गई तो बहुत विकट समस्या हमारे क्षेत्र में खड़ी हो जाएगी किसानों के लिए, क्योंकि वो जगह जगह किसानों को नुकसान पहुंचाएंगे, तो इसको खतरा हमें है और चूहों की संख्या को मेंटेन करने का काम भी सांप ही करते हैं, तो इनका जीवित रहना बहुत ज़रूरी है। रही बात सांप को मारने के घरों के अंदर आने के बाद, तो लोग डर की वजह से मार देते हैं। जब मैंने ये पहल चलाई थी सांप बचाओ पर्यावरण बचाओ, उससे पहले लोग सांप को मार देते थे। पर्टिकुलर अगर हमारे कॉलोनी की बात करूँ तो वहाँ पर भी मार देते थे। लेकिन जब मैंने एक ये सोशल संदेश चलाया था कि सांपों को बचाना है, उसके बाद न केवल मेरी कॉलोनी, न केवल मेरा गांव, बल्कि बर के 25 से 50 किलोमीटर के दायरे में एक संदेश गया है। और लोगों की भावना मैंने देखी है कि लोग कोई सांप मारना नहीं चाहते थे, वो डरवंश भयवंश, उनके पास ऑप्शन नहीं था कि हम इस जीव को बचाएं कैसे, तो वो मार देते थे। लेकिन अब वो तुरंत मुझे एक कॉल करते हैं, मैं उनके लिए तत्पर रहता हूँ और वहाँ जाकर रेस्क्यू कर लेता हूँ और उस सांप को उसके सुरक्षित आवास में जंगल में छोड़ देता हूँ।
शायद आपके बात से ही बात निकली, जहाँ तक मुझे पता चला है कि जो चूहे हैं वो यदि ज़्यादा फैलेंगे उनको खाने के लिए, यानी कि सांप का भोजन है शायद चूहे ही है, शायद उनको खाने के लिए घरों में सांप आते हैं या खेतों में सांप आते हैं।
सर ऐसा है कि खेतों में तो उनका आवास रहता है, वो भटक कर चूहों की तलाश में या खाने की तलाश में घरों के अंदर प्रवेश करते हैं। बाकी घरों के अंदर आना या हमें कोई नुकसान पहुंचाना उनका कोई उद्देश्य नहीं रहता है। वो तो गलती से अगर हमारा पैर लग गया या हमने उनसे छेड़छाड़ की तब वो बाइट के बाइट करते हैं। उससे पहले भी वो चेतावनी देने की कोशिश करते हैं कि हमसे दूर रहो, लेकिन हम मानते नहीं है तो फिर वो काट लेते हैं। फिर ये बात होती है।
गाँव में कई भोपे है जो कई तांत्रिक है, वो दूध पिलाने का भी उनको प्रयास करते हैं। क्या वाकई में सांप दूध पीते हैं?
सर दूध सांपों के लिए जहर का काम करता है। और जो एक सामाजिक संदेश मैं खान साहब के चैनल के माध्यम से मैं देना चाहूँगा कि आप इनके सपोरे के चक्कर में नहीं आए। सांप पकड़ना गैर कानूनी अपराध है। वन्य जीव संरक्षण अधिनियम उन्नीस सौ बहत्तर के तहत भाग टू के अंदर इनके सजा का प्रावधान है। अगर किसी ने सांप को पकड़ा है, ये सपेरे वगैरह, और उसको कैद करके रखा है और उसके अगर दांत तोड़ दिए तो सांप वह गैर कानूनी है। आप तुरंत स्थानीय थाने के अंदर या कोई फॉरेस्ट चौकी है वहाँ पर आप सूचना दें, तुरंत उस पर कार्रवाई होगी और तुरंत उस पर एक्शन लिया जाएगा और उस, उसको पकड़ के ले जाएंगे। अगर आपके आसपास कहीं भी कोई व्यक्ति कोई सांप पकड़ के उसको डाल के उसको ये दिखा रहा है, आपसे पैसा वसूली कर रहा है भगवान के नाम पे या दूध के नाम पे। रही बात दूध, सांप कोई भी दूध नहीं पीता है क्योंकि उस वो दूध को पचा नहीं सकता है, उसमें ऐसे वो एंजाइम्स नहीं होते हैं कि वो दूध को पचा सकें। सपेरे क्या करते हैं कि उसके दांत तोड़ देते हैं, फिर कई दिनों तक उसको भूखे रखते हैं और फिर कई वो धार्मिक आयोजनों में और मेलों में ले जाते हैं, इसके दूध के नाम पर, भगवान के नाम पर पैसा वसूली करते हैं, लोगों को पागल बनाते हैं, नागमणि होती हैं। तो इन चीज़ों से हमें बचना है, उन जीवों को बचाना है, क्योंकि बेरहमी के साथ उनके दांत तोड़ते हैं। कल्पना कीजिए, बिना किसी इंजेक्शन के, बिना किसी चीज़ के आपके चींपिए से खींच कर कर दांत तोड़े जाएंगे, कितना असहनीय दर्द आपको झेलना पड़ेगा। वो से वो उनके दांत मतलब सड़ जाते हैं, पूरा उनका पूरा मुंह इस तरह से वो तोड़ते हैं दांत, और कई महीनों लग जाते हैं उनको ठीक होने में। फिर मजबूरी वंश वो सांप को दूध पीना पड़ता है भूखे मरते मरते। वो अपना खाना समझ के पी तो लेता है, लेकिन उसको पता नहीं है कि यही दूध इसके जहर का काम करेगा और मर जाएगा, उसका आतेड़िया निमोनिया हो जाएगा और वो अंत में उसकी डेथ हो जाएगी।
एक चलते चलते एक अंतिम सवाल जानना चाहूँगा, कब तक आपकी ये रेस्क्यू का जो अभियान है ये चलता रहेगा? चूँकि आप लोगों की जान बचाने के लिए अपनी जान दाव पर लगाते हो।
सर, अगर प्रकृति का रहना ज़रूरी है, मैं नहीं रहूँगा तो भी चलेगा, इन जीवों का रहना प्रकृति के लिए और मानवता के लिए बहुत ज़रूरी है। रही बात कब तक की, तो जब तक मेरा जीवन है, ईश्वर ने मुझे जीवित रखा है, तब तक तो मैं इन जीवों को बचाऊंगा, क्योंकि एक क्षत्रिय कुल से भी मैं भी आता हूँ। तो ये है कि जो अपनी शरण में आया, जो अपने सहायता मांगेंगे, उनके लिए मैं आधी रात को भी तैयार हूँ और शरणागत की रक्षा करना मेरा कर्तव्य है। तो रही बात प्रकृति के जीवों को बचाना मेरा परम उद्देश्य है और मैं बचाने का प्रयास करूंगा। न केवल मेरा, प्रकृति में रहने वाले प्रत्येक मानव का ये कर्तव्य है कि वो प्रकृति का संरक्षण करे, उसे बचाए रखने। जिस तरह के माहौल, जिस तरह की बीमारियां आ रही हैं, इनकी मूल वजह यही है, प्रकृति के साथ खिलवाड़, इन जीवों की बेरहमी के साथ हत्या हो रही है। अगर जब ये होना बंद हो जाएगा तो ऐसी कोई महामारी हमारे सामने नहीं आएगी निकल के।
तो बहरहाल ये थे श्री Surendra Singh जी, मूलतः बर के निवासी है, जुनून है, अच्छे पढ़े लिखे हैं, लेकिन सर्प पकडऩे का इनको जुनून है। तो उम्मीद करना चाहूँगा कि शायद ये वीडियो ये पसंद आएगा। और एक और सवाल जानना चाह रहा था, सांप पकडऩे के लिए यदि आपके पास कॉल आता, क्या आप उनसे शुल्क वसूलते हैं या निःशुल्क है वो सेवा?
एक जब मैंने शुरुआत की थी उस समय मेरे पास उपकरणों की कमी थी। एक बार मेरे साथ हादसा हो गया था, सांप के बचाव के चक्कर में एक snake, एक सांप की डेथ हो गई थी। उसके बाद मैंने ये कहा दिया कि मैं अब सांप नहीं बचाऊंगा, क्योंकि मेरे हादसा हो गया, मेरी वजह से एक सांप की डेथ हो गई। उसके बाद कहीं भामाशाह, विशेष रूप से जो बर के ग्राम विकास अधिकारी हैं पूर्ण सिंह जी सांकला, हनुमंत जी बागड़ी, जावेद जी जो सॉरी मुर्तजा जी कुरैशी जो एडवोकेट हैं, वो सबसे पहले भामाशाह आगे आए थे और उन्होंने कहा था कि आपके पास काबिलियत होते हुए भी अगर ये नहीं करोगे तो कौन इन जीवों को बचाएगा और कौन लोगों की रात के समय रक्षा करेगा। तब मैंने कहा बिल्कुल आपकी बात से मैं सहमत हूँ। फिर उन्होंने कहा जितना भी आपका खर्चा आएगा उपकरणों का हम स्वयं देंगे, हम स्वयं खुद पे करेंगे। उन्होंने मुझे मतलब वो ढाढ़स बंधाया और फिर मैंने ये वापस शुरू किया। तो ये बात है कि लोगों का सहयोग अगर रहेगा तो मेरी सेवा तो मुफ्त है ही, लेकिन एक बस से तीस चालीस किलोमीटर जाना, खुद की जेब से पेट्रोल बालना, ये मुझे पे, मैं कोई अमीर परिवार से तो नहीं हूँ कि मैं खुद दे सकूँ, लेकिन पेट्रोल के पैसे मैं लेता हूँ। सार्वजनिक जो भी आप भवन है वहाँ मेरी बिल्कुल फ्री सेवाएं हैं। कोई गरीब परिवार है, कोई विधवा माता है, उनके लिए मेरी फ्री सुविधाएं हैं। मंदिर मस्जिद जितने भी हैं वहाँ मेरी बिल्कुल कोई मेरे शुल्क नहीं है, बिल्कुल कोई खुशी से देना चाहे। हाँ, रही बात, लोग पूछते हैं आपकी कोई निश्चित फीस है क्या? अधिकतर मैसेज आते हैं, खान साहब का जो सवाल था मुझे लगता है वही था कि कोई आपकी फिक्स फीस है क्या? तो मेरी कोई फिक्स फीस नहीं है, आपकी खुशी हो तो देना, लेकिन पेट्रोल के ज़रूर पैसे दे देना। मैं भी कोई मध्यम वर्गीय परिवार से हूँ, आपकी खुशी हो तो देना मुझे इनाम के रूप में, लेकिन पेट्रोल के पैसे जितना आपके किलोमीटर पड़े वो ज़रूर दे देना, बस यही बात है।
तो बहरहाल लेते हैं आपसे इजाज़त और तमाम उन लोगों से आग्रह करना चाहूँगा कि वो अनजाने में भी कभी सर्प को पकड़ने का प्रयास न करे, उन्हें पीटने का प्रयास न करे और जो ये भोपे डोपे हैं उनके चक्कर में भी आप नहीं आए। तो बहरहाल दीजिए हमें इजाज़त और मैं इनके हौसले को सलाम करता हूं और उम्मीद करना चाहूँगा, हालांकि अपनी जान दाव पर लगाकर लोगों की सेवा करते हैं, लेकिन याद रखना मेरी ओर से आपको हार्दिक शुभकामनाएं, भगवान आपको लंबी उम्र दे, लेकिन याद रखना अच्छे तैराक की मौत पानी में होती है।
आपका कहना बहुत उचित है, लेकिन सावधानी मैं हर जगह पर रखता हूँ, बिल्कुल अलर्ट रहता हूँ, विशेषकर उपकरणों को हमेशा मैं अपने साथ रखता हूँ। और अगर ऐसा हादसा भी होता है तो फर्स्ट एड इट, और जो हमारे डॉक्टर के जो संपर्क में रहता हूँ, जो इसके बहुत ही बड़े जानकार हैं, स्पेशलिस्ट है snake बाइट केसेस के, सुरेश जी जो हमारे बर में है, यस मेडिकल है, वो मास्टर है इस चीज़ के, वो मरे हुए आदमी को जीवित कर देते हैं, इतनी उनके पास कला है। वो अभी ब्यावर अमृत कौर हॉस्पिटल में बैठते हैं, तो लोगों को मेरा अपील है, snake बाइट के बाद आप हॉस्पिटल जाएं, अगर नहीं गए तो कोई नहीं बचा सकता आपको। दरमियान आपको 30 मिनट के भीतर भीतर हॉस्पिटल जाना है, अगर लेट भी हो जाए तो 30 मिनट आपके पास अंतिम समय है। और घबराना बिल्कुल नहीं है कि मुझे सांप काट लिया है, कुछ नहीं होगा आपको। अगर हॉस्पिटल चले गए कुछ भी नहीं होगा आपको। ये आपको मतलब ढाढ़स बंधाना उस व्यक्ति को जिसको snake बाइट हुआ है, अगर डरा दिया तो फिर मामला गड़बड़ हो जाएगा। जैसे यहाँ snake बाइट हुआ है आपको तो कोबरा और करेत अगर बाइट हुआ है तो यहाँ आपको ज़्यादा ज़्यादा टाइट नहीं, हल्का बांध देना है, उस शरीर को हिलाना डुलाना नहीं है, ऐसा बंद कर देना है।
रस्सी से
पेशेंट को कुछ भी खिलाना नहीं है, पिलाना नहीं है, डराना भी नहीं है, उसको लेटाइए आप, तुरंत हॉस्पिटल ले जाइए, उसकी जान बच जाएगी और डॉक्टर बचा लेंगे उसको। ये मेरा दावा है।
बहुत बहुत धन्यवाद श्री सुरेंद्र सिंह जी का, जो आपका भी कीमती समय है और मेरा तो कीमती समय है, चूँकि मैं बहुत दूर से आया हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद। देखते रहे Jaitaran का सबसे बड़ा Jaitaran news यूट्यूब चैनल। हम ऐसे ही जो ग्रामीण प्रतिभा है, जो देहाती क्षेत्र है, उस देहाती क्षेत्र में जो ऐसे लोग हैं, उनके वीडियो सामने लाने का प्रयास करेंगे। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।